मदबदेश की सियासी नौटंकी बैंगलूरू बे देखने को मिली जब पूर्व मुख्यमंत्री दिगविजा सिंग कॉंग्रेस के बागी विधायकों से मिलने पहुचे और विधायकों ने उनसे मिलने से मना कर दिया इसके बाद दिगविज़ सिंग ने MP के मंत्रियों और कुछ विधायकों के बागी विधायकों से मिलने की कोशिश की तो पुलिस ने उन्हें रोक दिया तो वे धरने पर पैट गे इसके बाद पुलिस ने कॉंग्रेसियों को हिरासत मिले लिया है मदवरेश कॉंग्रेस के सीनियर नेता दिगविज़ सिंग अपनी पार्टी के बागी विधायकों से मिलने बैंगलूरू पहचे लेकिन बागी विधायकों ने उनसे मिलने से इंकार कर दिया जिसके बाद पूर्व मुल्ठिमंतरी दिगविज़ सिंग और उनके सास गय नेत घरने पर बैट गया बैंगलूरू एयरपोर्ट पर पुलिस के साथ उनकी बहस भी हुई गौरतलव है कि कॉंग्रेस के 16 बागी विदायक इस समय बैंगलूरू में है इस वजह से कमलनाथ सरकार पर संकता गया है बीजेपी आरोब लगा रही है कि कमलनाथ बहुमत साबित करे जब कि कमलनाथ का कहना है कि जब तक 16 विदायकों को भोपाल नहीं लाया जाता है जब तक फ्लोर टेस्ट नहीं हो सकता दिविजा सिंग ने ट्विट कर कहा कि बैंगलूरू में तो भाजपा की सरकार है यहां कि पुलिस भाजपा सरकार के अभीन है मैं यहां हूं हूं मुझे तो भाजपा के राज में भी उनकी पुलिस के बीज भी बीडर नहीं लग रहा हैं लेकिन भाजपा नेता कह रहे हैं कि विदायकों को दर हैं तो दर किससे हैं खुद भाजपा से न हुआ हैं और उनके फोन चीनल लिए गए कि पुलिस वाले उनसे बात भी नहीं करने दे रहे हैं ओक एसमें कि आपती है जब अब जया visitsी ड्रामा बेंगलूर में चल रहा था तभी कॉंग्रेस के बागी विधायकों के वीडियो मैसेज आए कि वे बंधक नहीं है और वे दिग्विजा सिंग से मिलना भी नहीं चाहते हैं इन विधायकों और हटाए गए मंत्रियों ने साफ कहा कि आज मद्पुदेश में कॉंग्रेस परकार की जो दश पर देश में सिर्फ दिग्वजय सिंग की वजे से भगें हैं उनके वज़े से और हमारी कंग्रेस बरबात कर दी लेकिन आप एसी कंग्रेस में नहीं रहना चाहते हैं जिसमीं दिगवजय सींग है और मैं बैंगलोर की पुलिस से निवेदन करती हूँ कि हमारी सुरच्छा करें और हम दिगवजय सींग से नहीं मिलना चाहे ते बिलकुल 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 नहीं मिलना चाहे मोझे मालूपड़ा है कि मानिक दविजेसिंग पूर्र मकंती में प्राइश हम से मलाकात करने हैं में अपनी स्च्छा से आई हूं यहां और मैं किसी के दबाव मैं नहीं हूं और मैं दिना डिख्विजेसिंग से बिल्कुल मिलना नहीं चाहती हूं कि उनी के कारणों से तो आज कांग्रेस में ऐसा हुआ है जो वो अपनी मनमानी कर रहे थे मुझे चैनल के माध्यम से जानकारी हुई है कि मानी दिग्विया सिंग जी बेंगलोर में आई हुए है वो हमसे मिलना चाहते हैं लेकिन हम लोग अपनी मरजी से बेंगलोर आई हैं और हम दिग्विया सिंग से मिलना नहीं चाहते हैं इनकी वज़य से यह सरकार गई है और बविश्य में मैं बेंगलोर की पुलिस से निवेदन करना चाहता हूँ तो वो हमको पूरी सुनच्छा प्रतान करें इस बेंगलोरू में धरने पर बैठे दिग्विद्या सिंग का फोटो ट्विट पर शेयर करते हुए भाजपा के राश्य महासाचिव केलाश विज़ेवर्गे ने तंच कसा है विज़ेवर्गे ने लिखा है बैंगलोरू में नोतंकी हमारा सभाग्य है कि ये माननी राज नीटी में हैं यदि वालीवुड में होते तो अमिता बच्चन जी को भी मात कर देते हैं संगीत 300 लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक थेलों से मेलों तक पकडंडियों से सडकों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राजडीती से उटमीती तक दखन आप देख रहे हैं दखल्यू